हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का SUMIT RANA BSc CLASSES में स्वागत है। बेटा आज के इस वीडियो लेक्चर 8 में हम बात करेंगे significance of psi and psi square, और इसी के साथ एक और शॉर्ट आंसर देखेंगे eigenvalue and eigenfunction. आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके सिग्निफिकेंस देख लेते हैं साई और साई स्क्वायर के बारे में। हालांकि अपने आपने पिछले लेक्चर में श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को बहुत अच्छे से पढ़ा था और उस, उस श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से जो चीज़ें निकल के आई थी उसको जब सॉल्व किया गया था तो क्या-क्या चीज़ें मिली, क्या क्या कौन-कौन से टर्म मिले, तो सारी चीज़ें वहाँ पर हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझी थी। तो यहाँ पर significance of psi and psi square, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे साई के बारे में। क्लियर, ये साई है क्या, उसके बाद फिर बात करेंगे साई स्क्वायर की। तो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को जब सॉल्व किया गया था तो वहाँ पर दो चीज़ें मिली थी। एक आपको मिले थे एनर्जी स्टेट्स, क्लियर, और इन्हीं के करस्पॉन्डिंग मिला था एक फंक्शन जो एक मैथमेटिकल टर्म होता है जिसको बोलते थे वेव फंक्शन। यही वेव फंक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल। क्या बोलते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल। कहने का अर्थ है कि हर एक पॉसिबल एनर्जी स्टेट ई के करस्पॉन्डिंग एक वेव फंक्शन साई आपको मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर पहला पॉइंट है कि साई एक मैथमेटिकल फंक्शन है, साई एक मैथमेटिकल फंक्शन है जिसका मान एक स्थान पर मैक्सिमम व उसी रीजन के दूसरे स्थान पर मिनिमम हो सकता है। कहने का अर्थ है कि ये हमारा न्यूक्लियस है, क्योंकि हम लोग modern, uh, atomic model, modern atomic model या कह सकते हैं कि क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ रहे हैं, तो इसमें इलेक्ट्रॉन को कैसे डील किया जा रहा है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को हम एज ए वेव मान के चल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन को हम एक वेव की तरह ट्रीट कर रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉन की पोजीशन फिक्स नहीं है, उसका एक फिक्स रूट नहीं है। फिक्स रूट, रूट तो, तो हमारे पुराने मॉडल में हुआ करते थे। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वो बेटा एक वेव की फॉर्म में ट्रेवल कर रहा है। तो कह रहा है कि जिसका मान एक स्थान पर मैक्सिमम व उसी रीजन के दूसरे स्थान पर मिनिमम हो सकता है। तो जो आपका वेव फंक्शन साई होगा इसका मान किसी एक स्थान पर अगर हाई होगा तो उसी रीजन के किसी दूसरे स्थान पर इसकी वैल्यू लो होगी। क्लियर, ये है आपका पहला पॉइंट साई के बारे में कि साई एक मैथमेटिकल फंक्शन है जिसका मान एक स्थान पर मैक्सिमम और दूसरे रीजन के सॉरी उसी रीजन के दूसरे पॉइंट पर आपका मिनिमम हो सकता है। अगला पॉइंट है आपका कि साई किसी पार्टिकल की पोजीशन व मोशन के विषय में कंप्लीट इंफॉर्मेशन देता है। कहने करते हुआ कि किसी पार्टिकल की क्या पोजीशन है, वो इस टाइम कहाँ पर है और उस टाइम उसकी क्या रफ्तार है, तो पोजीशन और मोमेंटम के विषय में जो कंप्लीट डाटा देगा वो कौन देगा, साई। तो साई किसी पार्टिकल की पोजीशन और मोशन के विषय में कंप्लीट डाटा आपको प्रोवाइड करता है। थर्ड पॉइंट है, कह यदि किसी पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी हाईएस्ट है, अगर किसी पार्टिकल की kinetic energy, kinetic energy half M V square, यानी बहुत तेजी से अगर वो मूव कर रहा है तो उस पार्टिकल के लिए साई का मान तेजी के साथ चेंज होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर किसी पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी बहुत ज्यादा है, काइनेटिक एनर्जी का अर्थ है कि वो पार्टिकल बहुत तेजी से लगातार अपनी पोजीशन को ऐसे ऐसे क्या कर रहा है, न्यूक्लियस के चारों ओर, न्यूक्लियस के चारों अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है, क्योंकि वो बहुत हाई काइनेटिक एनर्जी से है, तो हाई काइनेटिक एनर्जी से है तो उसी के रिस्पेक्ट में क्या होगा, पार्टिकल के लिए साई का मान भी चेंज होगा, क्योंकि साई एक्चुअल में है क्या, आपका वेव एम्पलीट्यूड, वेव एम्पलीट्यूड कहो या इसी को बोल देते हैं वेव फंक्शन, वेव फंक्शन। तो ओवरऑल वेव फंक्शन या वेव एम्पलीट्यूड किससे रिलेटेड है, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन, उसकी काइनेटिक एनर्जी, उसकी मोशन से। अगर उसकी काइनेटिक एनर्जी बहुत तेज है, बहुत हाईएस्ट है, तो पार्टिकल के लिए साई का मान भी तेजी से चेंज होगा। अगला पॉइंट है कि साई का मान केवल मूविंग पार्टिकल के लिए ही चेंज होता है। साई का मान केवल मूविंग पार्टिकल के लिए, जो पार्टिकल बहुत तेजी से मूव कर रहे हैं उनके लिए इसकी वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी। जबकि जो आपके रेस्ट पार्टिकल हैं, जो रुके हुए हैं स्थिर अवस्था में, रेस्ट पार्टिकल लिए के लिए साई का मान आपका फिक्स्ड होता है। समझ में आ रहा है ना? तो जितने भी आपके मूविंग चार्ज पार्टिकल हैं उसके लिए साई का मान क्या होता है, चेंज होता है, रेस्ट पार्टिकल के लिए फिक्स रहता है। अगला पॉइंट है कि एटम में इलेक्ट्रॉन के बारे में complete information orbital wave function में प्रेजेंट होता है। अगर आपको इलेक्ट्रॉन के बारे में टोटल इंफॉर्मेशन लेना है तो यही जो आपका वेव फंक्शन होता है, जिसको ऑर्बिटल वेव फंक्शन कहते हैं, सारा डाटा इसी के पास प्रेजेंट होता है, सारी इलेक्ट्रॉन की इंफॉर्मेशन इसी से आपको मिल जाती है। अगला पॉइंट है कि किसी एटम में इलेक्ट्रॉन के वेव फंक्शन को एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। जो एटम में इलेक्ट्रॉन का जो वेव फंक्शन होता है, या किसी एटम के लिए या किसी एटम में इलेक्ट्रॉन के वेव फंक्शन साई को ही एटॉमिक ऑर्बिटल कहा जाता है। चूंकि इलेक्ट्रॉन के लिए, चूंकि इलेक्ट्रॉन के लिए बहुत से वेव फंक्शन हो सकते हैं, अतः एटम में कई एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं। इसको जरा समझने का प्रयास करिए। इसका कहना यह है कि अगर किसी एटम के अंदर, किसी एटम के अंदर बहुत सारे आपके वेव फंक्शन हैं, बहुत सारे वेव फंक्शन हैं, तो अगर बहुत सारे वेव फंक्शन हैं तो इन्हीं वेव फंक्शन, इन्हीं वेव फंक्शन को हम लोग एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। तो अगर बहुत सारे वेव फंक्शन हैं तो उस एटम के अंदर बहुत सारी एटॉमिक ऑर्बिटल भी होंगी। क्लियर। अगला पॉइंट है कि psi always finite, single valued and continuous. Psi की वैल्यू हमेशा फाइनाइट होगी, मालूम होगी आपको, और हमेशा सिंगल वैल्यूड होगी। सिंगल का अर्थ है केवल उसका आपको एक मान ही प्राप्त होगा, एंड कंटिन्यूअस, और हमेशा उसकी वैल्यू कैसी रहेगी, कंटिन्यूअस रहेगी। क्लियर। अगला पॉइंट है कि psi describe the wave behaviour of the electron. Psi क्या करता है, किसी भी इलेक्ट्रॉन के वेव बिहेवियर को एक्सप्लेन करता है। It is called wave function, इसको वेव फंक्शन कहा जाता है। विच डिस्क्राइब, जो डिस्क्राइब करता है amplitude of the wave. It is half of the vertical distance between crest and the trough. Clear. इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ हुआ है कि जो आपका भाई इलेक्ट्रॉन को एज ए वेव मान के चल रहे हैं तो वेव तो ऐसी ही होगी। अगर वेव ऐसी ही है तो ये हमारे क्या कहलाते हैं, ये हमारे क्रस्ट कहलाते हैं और ये नीचे वाले हमारे ट्रफ कहलाते हैं, जिनको हिंदी में श्रृंग और गर्त बोलते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर ये वैल्यू इस तरीके से अगर ये चल रहा है तो ये हमारा क्या कहलाता है भाई, ये फिजिक्स में हमारा क्या बोला जाता है, बोलिए सभी लोग, ये फिजिक्स में हमारा आयाम बोला जाता है, जिसको हम लोग एम्पलीट्यूड कहते हैं। क्या कहते हैं, एम्पलीट्यूड। तो वही कह रहा है कि psi describe the wave behaviour of the electron. Psi जो होता है किसी भी इलेक्ट्रॉन के तरंग बिहेवियर को एक्सप्लेन करता है। It is called wave function. इसको क्या कहा जाता है, वेव फंक्शन कहा जाता है। Which describe the amplitude of the wave. यही जो वेव फंक्शन है, यही जो आपका वेव फंक्शन है, इसी वेव फंक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, तरंग का आयाम, वेव का एम्पलीट्यूड। तो कभी आप देखेंगे बुक्स में वेव फंक्शन भी लिखा होता है या वेव एम्पलीट्यूड भी लिखा होता है। तो साई को हम लोग वेव फंक्शन भी कहते हैं और इसको हम लोग वेव एम्पलीट्यूड भी कहते हैं। इसकी वैल्यू क्या होगी, हमेशा आपकी पॉजिटिव और निगेटिव दोनों वेरी करेंगी। क्यों वेरी करेंगी, क्योंकि अगर वेव मान के चल रहे हैं तो ये ऊपर वाला वैल्यू पॉजिटिव होता है और नीचे वाला वैल्यू क्या होता है, निगेटिव होता है। ये वाला पार्ट जो होगा जिसको आप श्रृंग कहते हैं ये पॉजिटिव मिलेगा और नीचे वाला आपका जो होगा पार्ट वो आपका क्या मिलेगा, निगेटिव मिलेगा, क्योंकि वेव आपका श्रृंग और गर्त की फॉर्म में ट्रेवल करती है। नीचे लिखा है कि साई का मान पॉजिटिव या निगेटिव हो सकता है। क्यों पॉजिटिव निगेटिव हो सकता है? क्योंकि हम वे क्योंकि हम जो इलेक्ट्रॉन को एक वेव की तरह मान रहे हैं, अगर वो वेव होगा तो इसमें आपकी पॉजिटिव और निगेटिव वैल्यू वेरी करेंगी। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं चित्र में इस तरीके से बना दिया गया है। तो ये हमारे जो हैं आपके क्या हैं, आपके वेव एम्पलीट्यूड या वेव फंक्शन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर साई की वैल्यू आपकी पॉजिटिव भी हो सकती है और निगेटिव भी। ये वैल्यू आपकी पॉजिटिव और निगेटिव कुछ भी हो सकती है। क्लियर? क्यों? इलेक्ट्रॉन को एज ए वेव मान के चल रहे हैं और यहाँ पर ये जो चीज है ये, ये तरंग का क्या होता है, आयाम होता है, इसीलिए इसको वेव फंक्शन या इसको वेव एम्पलीट्यूड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेव एम्पलीट्यूड भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट अगला है, अब हम डील करेंगे साई स्क्वायर। तो ये सारे पॉइंट किससे रिलेटेड थे, साई से। अब आपका साई स्क्वायर क्या होता है इसको जरा समझते हैं। अगर आप वेव फंक्शन साई का स्क्वायर, अगर आप साई का स्क्वायर कर देंगे तो ये साई स्क्वायर हो जाएगा। तो वेव फंक्शन साई का स्क्वायर अर्थात साई स्क्वायर किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी को दर्शाता है। ध्यान रखना, जो साई स्क्वायर है ये किसी पॉइंट पर, जैसे ये आपका न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के चारों ओर बहुत सारे लोकेशन इलेक्ट्रॉन के मिलेंगी, तो किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है उस प्रोबेबिलिटी को साई स्क्वायर से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पर जो साई स्क्वायर बेटा है ये प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का अर्थ है इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की सबसे ज्यादा संभावना। क्लियर? तो ऐसे पॉइंट जहां पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना सबसे ज्यादा होती है, तो उसके लिए यहाँ पर जो रिप्रेजेंट किया जाता है साई स्क्वायर से। तो यहाँ पर लिखा है कि प्रोबेबिलिटी प्रोपोर्शनलिटी का साइन लगा दिया साई स्क्वायर। तो यहाँ पर ओवरऑल एक बात समझ में आया है कि किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी को लिखना है तो कौन सा टर्म यूज करेंगे, साई स्क्वायर टर्म यूज करेंगे। अगला पॉइंट है कि साई स्क्वायर का मान हाई होने पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। अगर साई स्क्वायर की वैल्यू बहुत ज़्यादा है तो समझ जाइए कि इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की पॉसिबिलिटी इस लोकेशन पर या इन रीजन्स पर ज़्यादा होगी। अगर साई स्क्वायर का मान जीरो है तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, जीरो होगी। तो ध्यान रखना इलेक्ट्रॉन का मिलना या ना मिलना ये डिपेंड करेगा साई स्क्वायर से। तो साई स्क्वायर की अगर वैल्यू ज़्यादा है, क्लियर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के पाए जाने के लिए जो एक टर्म यूज किया गया वो साई स्क्वायर टर्म यूज किया गया। ध्यान रखना साई आपका वेव फंक्शन है जिसको एटॉमिक ऑर्बिटल्स कहेंगे, और साई स्क्वायर एक्चुअल में जो साई का अगर आप स्क्वायर कर दोगे तो ये जो साई स्क्वायर है ये किस चीज का इंडिकेशन होगा, ये बताएगा इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना। तो इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना को किससे रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, साई स्क्वायर से रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ लिखा है कि साई स्क्वायर का मान जीरो होने पर प्रोबेबिलिटी भी आपकी जीरो हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि न्यूक्लियस के चारों ओर का वह रीजन, नाभिक के चारों ओर का वह रीजन जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, उस रीजन को एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। क्लियर है? बार बार घूम फिर के यही टर्म आ जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि न्यूक्लियस के चारों ओर का वह रीजन, वह क्षेत्र जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है, ऐसे रीजन को हम लोग एटॉमिक ऑर्बिटल्स कहते हैं। अगला पॉइंट है कि साई स्क्वायर का मान कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता, ये हमेशा पॉजिटिव ही मिलेगा, क्योंकि साई का ही स्क्वायर किया गया। ध्यान रखना साई है आपका वेव फंक्शन और साई स्क्वायर है किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना को साई स्क्वायर से रिप्रेजेंट किया जाता है। क्लियर? आगे है कि साई स्क्वायर का मान एक रीजन से दूसरे रीजन पर जाने पर चेंज हो जाता है। ध्यान रखना, जब आप एक क्षेत्र से दूसरे, जैसे अगर ये न्यूक्लियस है, अगर आप यहाँ पे हैं और आप यहाँ पे आ जाएंगे, क्यों? इलेक्ट्रॉन अपनी पोजीशन को चेंज कर देता है। तो अगर आप क्या करेंगे, लोकेशन चेंज करेंगे तो आपका साई स्क्वायर का मान भी चेंज होगा। नीचे लिखा है अतः डिफरेंट रीजन में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी भी डिफरेंट होती है। बिल्कुल बात सही है कि भाई अलग अलग लोकेशन में, जैसे आप कहीं पर भी कोई भी एरिया सेलेक्ट कर लें और उस एरिया में किसी एक पर्टिकुलर चीज को आप ढूंढें, क्लियर, तो हो सकता है कि अलग अलग रीजन में, अलग अलग क्षेत्रों में उनके पाए जाने की प्रोबेबिलिटी संभावना भी अलग अलग हो। जैसे किसी बंदे को ढूंढने जाएंगे तो अगर कोई कह दे कि नहीं यार वो हो सकता है कि वहां मिले वहां मिले, ऐसे वो आठ दस पॉइंट मिला बता देगा कि वहां वहां आप उन लोकेशन पर आप उस बंदे को आप सर्च कर लो। क्लियर? तो ध्यान रखिएगा, वही यहाँ पर बात कह रहा है कि डिफरेंट रीजन में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी, यहाँ पर न्यूक्लियस के चारों ओर जो रीजन्स हैं उनकी बात की गई है कि कोई ज़रूरी नहीं कि हर रीजन में इलेक्ट्रॉन आपको मिले। क्लियर, हर अलग अलग रीजन में, डिफरेंट भागों में, डिफरेंट क्षेत्रों में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी भी डिफरेंट होगी। इन रीजन्स, जिन रीजन्स में प्रोबेबिलिटी पचानवे परसेंट होती है, इन्हीं रीजन्स को क्या कहा जाता है, एटॉमिक ऑर्बिटल। यानी जिन क्षेत्रों में इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना अगर पचानवे परसेंट होती है तो ऐसे रीजन को एटॉमिक ऑर्बिटल कहा जाता है। क्लियर, तो ये हमारे एक शॉर्ट क्वेश्चन था। क्लियर, साई और साई स्क्वायर का सिग्निफिकेंस बोर्ड एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हमारा शॉर्ट आंसर है, इसको कहते हैं eigenvalue and eigenfunction. इसको जरा समझते हैं कि Eigenvalue और आइगन फंक्शन क्या होता है। तो ध्यान रखिएगा, श्रोडिंगर वेव इक्वेशन मैंने पढ़ाई थी, दोबारा एक बार आपको रिकॉल करा रहे हैं। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को जब सॉल्व किया जाता है, ध्यान रखना, श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को जब सॉल्व किया जाता है तो बहुत सारे आपके सोल्यूशन मिलते हैं। ध्यान रखना, श्रोडिंगर को सॉल्व करने पर बहुत सारे सोल्यूशन मिलते हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे ऐसे सोल्यूशन होते हैं जो मीनिंगफुल होते हैं, जिनका कुछ अर्थ होता है, जिनका कुछ अर्थ निकलता है, और कुछ ऐसी वैल्यू होती हैं जो मीनिंगलेस होती हैं, जिनका कोई अर्थ नहीं होता है। तो ध्यान रखना, श्रोडिंगर को सॉल्व करने पर बहुत सारे आपको सोल्यूशन मिलेंगे। उन सोल्यूशन में कुछ ऐसे सोल्यूशन होंगे जिनकी वैल्यू मीनिंगफुल होगी और कुछ सोल्यूशन ऐसे होंगे जिनकी वैल्यू मीनिंगलेस होगी। तो जिनकी वैल्यू या जिनकी मीनिंग, जिनका कुछ अर्थ निकल रहा होगा, ऐसे फंक्शन को, ऐसे टर्म को Eigenvalue कहेंगे और Eigenvalue पर बेस्ड फंक्शन को आइगन फंक्शन कहते हैं। क्लियर, और जो मीनिंगलेस होंगी वो हमारे नॉन एक्सेप्टेबल वैल्यू होंगी, उनको हम लोग छोड़ देंगे। तो क्या समझ में आया कि श्रोडिंगर को सॉल्व किया गया, बहुत सारे सोल्यूशन मिले, कुछ ऐसे थे जो मीनिंगफुल होते या कह सकते हैं कि जो एक्सेप्टेबल थे, और कुछ ऐसे थे जो नॉन एक्सेप्टेबल थे। जो एक्सेप्टेबल वैल्यू थी, क्लियर, जिनका कुछ अर्थ निकल रहा था, उनको Eigenvalue या आइगन फंक्शन कहा गया। इसको कैसे एग्जाम में लिखेंगे, तो यहाँ पर शॉर्ट है, शॉर्ट में ही लिखना है कि Schrodinger wave equation second order की डिफरेंशियल इक्वेशन। आप देख रहे थे कि वहां पर del square x del square y इस तरीके से आ रहा था ना, तो ये जो पावर टू आती है इसी वजह से इसको बोला जाता है सेकेंड ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन। करा इस इक्वेशन के डिफरेंट सोल्यूशन पॉसिबल हैं। जब इस सोल्यूशन, इस इक्वेशन को सॉल्व किया जाता है तो बहुत सारे आपको रिजल्ट्स मिलते हैं, लेकिन सभी जो रिजल्ट्स मिलते हैं, सभी जो सोल्यूशन मिलते हैं, उनकी वैल्यू मीनिंगफुल नहीं होती है। श्रोडिंगर के वे सोल्यूशन जिनकी वैल्यू मीनिंगफुल होती है, जिनका कुछ अर्थ निकल रहा होता है, उन्हें Eigenvalue कहते हैं। और इस वैल्यू के द्वारा जो eigenvalue मिल रही हैं, इन वैल्यू पर जो आपके फंक्शन मिलते हैं इन्हीं को eigenvalue फंक्शन कहा जाता है। बात को समझिए कि श्रोडिंगर को सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद बहुत सारे सोल्यूशन मिले, उनमें से कुछ सोल्यूशन ऐसे होंगे जो रियल होंगे, वास्तविक होंगे, जिनका कुछ मीनिंग होगा, और कुछ ऐसे होंगे जो मीनिंगलेस होंगे। जो मीनिंगलेस होंगे उनको छोड़ देंगे, और जो मीनिंग वाले होंगे उन्हीं फंक्शन को, उन्हीं टर्म को हम लोग कहते हैं eigenvalue. और इन eigenvalue, इन eigenvalue के जो फंक्शन मिलेंगे, यानी जो eigenvalue हैं इनके द्वारा जो वेव फंक्शंस मिलते हैं इन्हीं को eigenvalue फंक्शन कहते हैं, इसको साई से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर। अब इनकी कंडीशंस क्या है, कंडीशन जरा समझ लेते हैं। कंडीशन ये है कि वेव फंक्शन फाइनाइट एवं कंटिन्यूअस होना चाहिए। देखिए बात समझिए मेरी बात, आप लोगों के यहां तक तो क्लियर हो गया होगा कि पूरा term eigenvalue eigenfunction क्या बहुत ईजी है। श्रोडिंगर को सॉल्व किया, बहुत सारे सोल्यूशन मिले, कुछ ऐसे सोल्यूशन थे जिनकी वैल्यू मीनिंगफुल थी, जो एक्सेप्टेबल थे, जिनका कुछ अर्थ निकल रहा था, उनको eigenvalue बोल दिया या आइगन फंक्शन, और जो मीनिंगलेस थे उनको छोड़ दिया गया। क्लियर। अब इसकी कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि वेव फंक्शन हमेशा फाइनाइट होना चाहिए, यानी कि फाइनाइट का अर्थ हमेशा ज्ञात होना चाहिए, और कंटिन्यूअस होना चाहिए। फाइनाइट और कंटिन्यूअस का अर्थ क्या है कि कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक्स बाई जेड के बदलने से, एक्स बाई जेड के बदलने से हमारा वेव फंक्शन साई का मान भी बदल जाए, इसका ये अर्थ हुआ। अगला पॉइंट है कि वेव फंक्शन का केवल एक मान होना चाहिए, यानी ये हमेशा सिंगल वैल्यूड वैल्यू, ये हमेशा सिंगल वैल्यूड होता है, अर्थात किसी गिवन पॉइंट पर साई के मान एक से ज्यादा नहीं होने चाहिए, ये ध्यान रखना। यानी एक पॉइंट पर ध्यान, एक पॉइंट पर कभी भी साई का मान एक से ज्यादा नहीं होगा। हम ये नहीं कहते कि एक से ज्यादा नहीं होंगे, होंगे। देखिए ये है न्यूक्लियस, अगर आपके अलग अलग लोकेशन की बात करें तो हर एक लोकेशन पर, हर एक लोकेशन पर साई का मान अलग होगा, लेकिन एक ही लोकेशन पर साई के मान एक से ज्यादा नहीं होंगे, क्योंकि पिछले लेक्चर में हमने बताया भी कि अगर ये न्यूक्लियस है और यहाँ पर ये बहुत सारे ये आपके एनर्जी लेवल हैं, तो अगर ये आपका एनर्जी लेवल है तो यहाँ पर वेव फंक्शन हो जाएगा साई वन, ई वन है तो साई वन, अगर ये दूसरा एनर्जी लेवल है तो यहाँ पर वेव फंक्शन हो जाएगा साई टू। क्लियर। तो ये ध्यान रखना कि एक ही पॉइंट पर वेव फंक्शन का केवल एक ही मान होगा। अगर अलग अलग लोकेशन है, अलग अलग पॉइंट है, तो वहां पर वेव फंक्शन की वैल्यू भी एक से ज्यादा हो जाएगी। अगला पॉइंट है del psi over del x, del psi over del y, del psi over del z. ये जो वैल्यू आपको मिल रही है, यहाँ एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल हो रहा है, यहाँ वाई के रिस्पेक्ट में, यहाँ जेड के रिस्पेक्ट में, ये जो आपको वैल्यू मिलती हैं ये एक्स वाई जेड के कंटिन्यूअस फंक्शन होने चाहिए। ये जो भी वैल्यू मिलती हैं वो हमेशा कैसी होती हैं, कंटिन्यूअस वैल्यू होती हैं, कभी भी एक्स वाई जेड के चेंज होने पर ये चेंज नहीं होती, ये हमेशा कैसी रहती हैं, ध्यान रखना। यहाँ पर del x by del psi over del x, del psi over del y, del psi over del z, ये हमेशा कैसे होते हैं, कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं। समझ में आ रहा ना, ये कैसे फंक्शन होते हैं, कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं। लास्ट पॉइंट है, इसको समझते हैं। ये एक कंडीशन है, यहाँ पर लिमिट जीरो से इन्फिनिटी ली गई है, साई डी आर लिया गया है। डी आर बेटा ध्यान रखना, ये बहुत ही छोटा एक स्मॉलेस्ट वॉल्यूम होता है। डी आर क्या है बेटा, एक छोटा सा स्मॉलेस्ट वॉल्यूम है जहां पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना को रिप्रेजेंट किया जाता है। ये ध्यान रखना, ये हमारे ऐसे स्मॉल वॉल्यूम होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना को रिप्रेजेंट किया जाता है। ये ध्यान रखना, यहाँ पर डी आर मिल जाए या डी वी लिखा हो तो कभी घबराने की आवश्यकता नहीं है। कभी डी आर या डी वी लिखा हो तो कभी घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये हमारे कैसे होते हैं, ये स्मॉल स्मॉलेस्ट वॉल्यूम होते हैं जहां पर हमारे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना को रिप्रेजेंट। लेकिन यहाँ पर इसका क्या मीनिंग है, ये कंडीशन है, इसका अर्थ क्या हुआ है कि श्रोडिंगर के जो भी सॉल्यूशंस निकल के आएंगे, श्रोडिंगर को सॉल्व करने पर जो भी सॉल्यूशन निकल के आएंगे, और जब उन सॉल्यूशन को यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के बाद ये रिलेशन क्या होना चाहिए, वो सोल्यूशन इसको सेटिस्फाई कर रहे हो। इन्हें रखने के बाद टोटल वैल्यू आपकी कितनी आनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए। इसका कहना ये है, कहने का अर्थ है कि श्रोडिंगर के जो भी सोल्यूशन आए, क्लियर, वो सोल्यूशन इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो ये हमारे दो क्वेश्चन यहाँ पर हमने देख लिए, significance of psi and psi square और आपका eigenvalue और आइगन फंक्शन। उम्मीद है कि ये आपके वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। हम मिलते हैं अपने।